Hello everyone, welcome to JharkhandPathshala. चलिए आज हम इस वीडियो में Class 10 Political Science का chapter 2 संघवाद से कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को जानते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय संविधान के अनुसार शक्तियों को सौंपी गई है। इसका सही जवाब होगा संघीय संसद। भारत की राजभाषा कौन सी है? इसका सही जवाब होगा हिंदी। दुनिया के कितने देशों में संघात्मक शासन व्यवस्था है? इसका सही जवाब होगा 25। पंचायती राज्य विषय है। इसका सही जवाब होगा राज्य की सूची में। वर्तमान में बेल्जियम किस प्रकार की सरकार है? इसका सही जवाब होगा संघात्मक। भारतीय संविधान में अवशिष्ट सरकार है। इसका सही जवाब होगा केंद्र के पास। निम्नलिखित में से किस देश की सरकार एकात्मक है? इसका सही जवाब होगा श्रीलंका। निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में नहीं है? इसका सही जवाब होगा सुरक्षा। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? इसका सही जवाब होगा शिक्षा। दिए गए विषय में कौन सा सूची में शामिल नहीं है? इसका सही जवाब होगा राष्ट्रीय सुरक्षा। भारत में संघवाद की प्रणाली को किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? इसका सही जवाब होगा कनाडा। अवशिष्ट सूची में विषयों पर कानून बनाने का अधिकार किसको है? इसका सही जवाब होगा केंद्र। निम्नलिखित में से कौन सा समवर्ती सूची का विषय नहीं है? इसका सही जवाब होगा स्थानीय प्रशासन एवं पुलिस। वर्तमान में राज्य सूची में 61 विषय है तो मूलतः राज्य सूची में कितने विषय थे? इसका सही जवाब होगा 66। अंतर्राष्ट्रीय परिषद में कौन शामिल नहीं होता है?
इसका सही जवाब होगा सभी राज्य के राज्यपाल। वित्त आयोग का वर्णन किस अनुच्छेद के अंतर्गत गया है? इसका सही जवाब होगा अनुच्छेद 280। राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग में एक अध्यक्ष के अलावा कितने सदस्य नियुक्त किया जाता है? इसका सही जवाब होगा चार। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया? इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ बावन। नीति आयोग का गठन कब किया गया? इसका सही जवाब होगा एक जनवरी 2015। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? इसका सही जवाब होगा प्रधानमंत्री। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए की जाती है? इसका सही जवाब होगा छः वर्ष। दुनिया के कितने देशों में संघीय शासन व्यवस्था है? इसका सही जवाब होगा पच्चीस। श्रीलंका में किस प्रकार की शासन व्यवस्था पाई जाती है? इसका सही जवाब होगा एकात्मक। भारतीय वन सेवा को अखिल भारतीय सेवा के रूप में कब गठित किया गया? इसका सही जवाब होगा एक जुलाई उन्नीस सौ छियासठ। संविधान की राज्य सूची में सम्मिलित प्रमुख विषय है। इसका सही जवाब होगा दोनों। भारतीय संविधान की अठारहवीं अनुसूची में कितने भाषाओं को शामिल किया गया है? इसका सही जवाब होगा बाईस। भारत में हिंदी भाषा बोलने वाले लोगों की संख्या कितनी प्रतिशत है? इसका सही जवाब होगा चालीस प्रतिशत। राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब हुई? इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ तिरपन। दुनिया के कितने देशों में संघ शासन व्यवस्था है? इसका सही जवाब होगा पच्चीस। राज्य पुनर्गठन आयोग रिपोर्ट को कब लागू किया गया? इसका सही जवाब होगा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। संघ सूची में कितने विषय को शामिल किया?
इसका सही जवाब होगा संतानवे। राज्य सूची में कितने विषय को शामिल किया गया है? इसका सही जवाब होगा संतानवे। निम्न में से किस देश को एकात्मक शासन व्यवस्था है? इसका सही जवाब होगा श्रीलंका, इंग्लैंड, चीन। आज़ादी के समय भारत में कितनी रियासतों थी? इसका सही जवाब होगा पाँच सौ पैंसठ। नगर निगम के प्रमुख को क्या कहते हैं? इसका सही जवाब होगा मेयर। निम्नलिखित में से किस देश में सरकार का संघीय रूप है? इसका सही जवाब होगा ऑस्ट्रेलिया। निम्नलिखित में से कौन संघ सूची का विषय नहीं है? इसका सही जवाब होगा कानून और व्यवस्था। पंचायत राज्य की तीन स्तरीय प्रणाली का कौन सा हिस्सा नहीं है? इसका सही जवाब होगा नगर पालिका। कौन सा देश साथ लेकर चलने वाले संघ का उदाहरण है? इसका सही जवाब होगा अमेरिका। ग्राम पंचायत के पंच के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? इसका सही जवाब होगा सरपंच। भारत किस प्रकार का देश है? इसका सही जवाब होगा निरपेक्ष। निम्नलिखित में से कौन साथ आकर संघ का उदाहरण नहीं है? इसका सही जवाब होगा भारत। पंचायती राज्य की प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? इसका सही जवाब होगा गांव, ब्लॉक, जिला स्तर। उस सरकार की पहचान करें जिसमें दो या दो से अधिक स्तर हो। इसका सही जवाब होगा संघीय सरकार। सरकारिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ सतासी। संघ सूची में निम्नलिखित में से कौन से विषय शामिल है? इसका सही जवाब होगा रक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग और मुद्रा। संविधान की समवर्ती सूची में सम्मिलित प्रमुख विषय है। इसका सही जवाब होगा दोनों, शिक्षा विभाग और तलाक और उत्तराधिकारी। भारतीय संविधान कब लागू हुआ?
इसका सही जवाब होगा 26 जनवरी 1950। संविधान में मौलिक रूप से कितने स्तरीय शासन व्यवस्था का प्रावधान है? इसका सही जवाब होगा दो। यदि समवर्ती सूची पर केंद्र और राज्य सरकारों के कानून में टकराव हो तो क्या होगा? इसका सही जवाब होगा केंद्र का कानून मान्य होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।